गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के कला सीरीज के आज के इस वीडियो में। सबसे पहले मित्रों आप लोग से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग थोड़ा ढीला पड़ रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। बहुत सारे लोग जो है चैनल पे ज़्यादा जो है नहीं आ रहे हैं और ना ही ज़्यादा जो है कमेंट्स आ रहे हैं। मुझे लग रहा है थोड़े से ढीले पड़ गए, इसकी क्या वजह है मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये ढीलापन जो है छोड़ के और स्पीड लाया जाए, वरना जो है बहुत पछताएंगे अगर भर्ती आ जाएगी तो। अचानक से ही भर्ती हमारे यहाँ आती है। तो यही बात मुझे आपसे स्पेशली कहना था और इन्हीं बातों के साथ आज की मैं क्लास शुरू करने वाला हूँ। डेली रात आठ बजे क्लास चलती है और शाम छः बजे टेलीग्राम पे भी आपको प्रश्न दिए जाते हैं और साठ वीडियो भी मैंने डालना अपने चैनल पे शुरू कर दिया है। पाँच प्रश्नों के साठ वीडियो भी हमारे चैनल पे चलते हैं, उसको भी आप देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और देखिएगा हमारा पहला प्रश्न क्या कह रहा है। ये मैं इसलिए कह रहा था कि कई लोग कमेंट्स करते हैं कि सर मेरा दो नंबर से रह गया, मेरा पाँच नंबर से रह गया, तो वही दो पाँच नंबर जो है थोड़ा सा आपके ढीलापन की वजह से जो है मिस कर जाएगा और वो मैं नहीं चाहता हूँ कि इतनी मेहनत के बाद आखिरी में आकर इस तरह का मिसिंग करें। तो पहला प्रश्न हमारा कह रहा है कि माँ और बच्चा चित्र किस माध्यम में बना है। माँ और बच्चा ये जो चित्र है कौन से माध्यम में बना है, ये हमारा आज का पहला प्रश्न है। ठीक है, तो इसी प्रश्न को कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना है आपको उत्तर के रूप में कि माँ और बच्चा जो चित्र है वो किस माध्यम में बना है, वास तकनीक में बना है, एक्रिलिक माध्यम में बना है, टेम्परा तकनीक में बना है या तेल माध्यम में बना है। मित्रों पहला प्रश्न, और पहले प्रश्न की शुरुआत करेंगे हम उत्तर से जिस, तो उसका उत्तर होगा टेम्परा तकनीक में। किस तकनीक में? टेम्परा तकनीक में बनाया गया और इस चित्र को बनाया है यामिनी रंजन राय जी ने। यामिनी रंजन राय जी का बनाया हुआ ये चित्र है माँ और बच्चा, दिल्ली जो है संग्रहालय में आपके रखी हुई है ये। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या दूसरा देखिएगा हमारा क्या कह रहा है। दूसरे प्रश्न का हमारे कहना है मित्रों, लेदर रोलर का प्रयोग होता है। जो लेदर रोलर है इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? देखिएगा इसमें दो ऑप्शन दिख रहा है, तीन चारों ऑप्शन नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा इसको छोटा कर लिया जाता है। ये हुआ। अब दूसरा प्रश्न कह रहा है कि लेदर रोलर का जो प्रयोग होता है वो किस में होता है? कोलोग्राफी प्रिंटिंग में होता है, लिथोग्राफ की प्रिंटिंग में होता है, उत्कीर्ण प्रिंटिंग में होता है या रिलीफ प्रिंटिंग में होता है। किस तरह के प्रिंटिंग में लेदर रोलर का प्रयोग होता है, ये हमारा दूसरा प्रश्न कह रहा है इस वीडियो का। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते जाइए आप लोग। और एक बात और कहना चाहूँगा, मैंने वैसे भी व्हाट्सएप पे बहुत लोगों को लिंक शेयर कर दिया है और मैं अपने जो है टेलीग्राम पे भी लिंक शेयर कर दिया हूँ और आज भी कर दूंगा।
मेरा एफ एफ बी जो है, यानी मेरा फेसबुक जो है AMU CLASSES ART के नाम से ही है और उस पर मैं जो है रील्स भी डालता हूँ प्रश्नों का, अपने मतलब यूट्यूब के जो मतलब क्वेश्चन जो कला के हैं उसके रील्स डालता हूँ। उसके अलावा उस में जो है ये वीडियो वहाँ पे भी मैं डालता हूँ। तो अगर जो लोग भी फेसबुक चलाते हैं तो AMU CLASSES ART लोगो यही है, वहाँ जाके और उसको जो है फॉलो कर लें। वहाँ पे रील्स में भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको जो है दिए जाते हैं, तो वहाँ भी आप जो है देख सकते हैं। और यहाँ भी देखिए, हर तरफ से मैंने सुविधा दिया है, तो जैसा आपको हर तरफ से आप जालिए, वहाँ भी देखिए, यहाँ भी देखिए, हर जगह देखिए, तो वहाँ आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ ज़्यादातर जो है आपको रील्स मिलेंगे AMU CLASSES के प्रश्नों के, ठीक है, चार चार पाँच पाँच प्रश्नों के आपको रील मिलेंगे। तो दूसरा प्रश्न जो है इसका सही जवाब जो हमारा होगा वो हो जाएगा उत्कीर्ण पेंटिंग, जिसको इंटेंग्लियो पेंटिंग भी कहते हैं, यानी उत्कीर्ण पेंटिंग, प्रिंटिंग है, पेंटिंग नहीं है, जिसको इंटेंग्लियो भी कहते हैं, ठीक है। तो रो लेदर रोलर का प्रयोग वहीं किया जाता है, तो सी राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। प्रश्न संख्या तीन देखिएगा हमारा क्या कह रहा है। तीसरे प्रश्न का हमारे मित्रों कहना है, किसे अंग्रेजी ज, अंग्रेजी जल रंग का जनक कहा जाता है? यानी जल रंग का जनक अंग्रेजी मतलब अंग्रेज की बात कर रहा है, मतलब पाश्चात्य शैलियों में जो अंग्रेज थे उनकी बात कर रहा है कि किसे नहीं किस हो रहा है, किस अंग्रेजी, अंग्रेजी यानी अंग्रेज को, देखिएगा अंग्रेजी टाइपिंग मिस्टेक है ये, किस अंग्रेज को जल रंग का जनक कहा जाता है, प्रश्न ये होगा, ठीक है, ध्यान नहीं आया है। तो वो अंग्रेज इनमें से कौन सा है जिन्हें जल रंग का जनक कहा जाता है? क्या वो जॉन कॉन्स्टेबल हैं, लॉर्ड कर्जन, पॉल सेंडबॉय या विलियम ब्लैक? ये हमारा तीसरा प्रश्न है। तो तीसरे प्रश्न का उत्तर कमेंट्स बॉक्स में ड्रॉप करिए और आज के ट्वेंटी प्रश्नों में आउट ऑफ कितना आपका जाता है ये देखिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और पूरा देखिए। अगर आप ढीले पड़ रहे हैं तो फिर आगे जो है आपको बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, भर्ती अगर आ जाएँगी तो। तो तीसरे प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा पॉल सेंडबॉय। किसने? पॉल सेंडबॉय जो है वो एक अंग्रेजी जल रंग जनक कहे जाते हैं, यानी अंग्रेजी जल रंग, अंग्रेज, ठीक है। अगला प्रश्न जो है वो है आपका चौथा प्रश्न, और चौथे प्रश्न का हमारे देखिए क्या कहना है। भारत के प्रसिद्ध चित्रकार जिनका 6 जनवरी 2020 को कोयम्बटूर, जो कि तमिलनाडु में है, वहां निधन हो गया। प्रसिद्ध चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। 6 जनवरी 2020 को कोयम्बटूर, जो कि टीएम तमिलनाडु में पड़ता है, उनका देहांत हो गया, इंतकाल हो गया जिसको कहते हैं उर्दू में। क्या वो अकबर पद्मश्री थे, के जे सुब्रमण्यम थे, हकुशाह थे या ए रामचंद्रन थे? तो कौन से वो प्रसिद्ध समकालीन कलाकार थे जिन्होंने 6 जनवरी 2020 को दुनिया को अलविदा कह दिया? काफ़ी मशहूर चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं।
वो कलाकार, और उस कलाकार का मित्रों जो नाम है वो है आपका अकबर पद्मश्री। क्या नाम है? अकबर पद्मश्री। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पांचवा प्रश्न देखिएगा, जो कि हमने कल आपसे प्रश्न के रूप में पूछा था, आपको याद होगा, ये हमने कल प्रश्न पूछा था और आप सभी ने उत्तर दिया। बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। और धन्यवाद आप लोगों का कि आप लोग इतने अच्छे रिस्पॉन्स देते हैं, इतना अच्छा कमेंट्स करते हैं। बस प्यारा सा शेयर और लाइक करते रहिए और एफ बी पे जाके जुड़ जाइए। मेरे फेसबुक का नाम ही है AMU CLASSES ART, जहाँ पे ये लोगो आपको दिखाई देगा। वहाँ पे जो भी फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेगा उसको जो है एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। वहाँ पे आपको रील्स मिलेंगे और रील्स में आपके बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज मिलेगी डेली, ठीक है। तो पांचवा प्रश्न हमने कल जो पूछा था प्रश्न में, किसे पूर्व का होमर कहा जाता है? पूर्व का होमर किसे कहा जाता है? बेहजाद को, अबुल फजल को, फिरदौसी को या अब्दुल रहम खान खाना को? तो बहुत सारे लोगों का बहुत बेहतरीन अलग अलग प्रश्न का उत्तर आया है और इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा फिरदौसी को। किसे? फिरदौसी को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छः, छः नंबर प्रश्न देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न संख्या छः कहना क्या चाहता है? प्रश्न का कहना है, राजस्थान की अन्य शैलियों की अपेक्षा किस शैली में राधा कृष्ण का चित्र कम हुआ है? ध्यान दीजिएगा, राधा कृष्ण का चित्र जो बना है वो कम बना है, कम संख्या में बना है राजस्थान की अन्य शैलियों की अपेक्षा। इनमें से वो कौन सी शैली है जिसमें राधा और कृष्ण संबंधित चित्र बहुत कम मात्रा में बने हैं? क्या वो मेवाड़ है, बीकानेर शैली है, किशनगढ़ शैली है या मारवाड़ शैली है? ठीक है, ये हमारा आपका कौन सा प्रश्न है? छह नंबर प्रश्न है। तो चलिए ड्रॉप करते जाइए अपने प्रश्नों के उत्तर को, ड्रॉप फटाफट करिए कमेंट्स बॉक्स में उत्तर को मेरे उत्तर से पहले, और अपने रिस्पांस को स्पीड में बनाए रखिए। यूट्यूब पे भी मेरा शॉर्ट वीडियो डालना शुरू हो गया है कला का, तो मैं शॉर्ट वीडियो डाल रहा हूँ, देखिएगा आप, आपको वहाँ पे मिलेगा। एफ बी पे भी मैंने रील डालना शुरू कर दिया इसी से संबंधित, वहाँ भी आपको मिलेगा। हर जगह आपको मैंने जो है रखा है, बस आपको जुड़ना है और आपको देखते रहना है। तो हमारे छठवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा मित्रों वो हो जाएगा आपका डी, मारवाड़ शैली। मारवाड़ शैली एक ऐसी शैली है राजस्थान के अन्य शैलियों में से जहाँ पे राधा कृष्ण के चित्र बहुत ही कम मात्रा में बने बाकी शैलियों की अपेक्षा, ठीक है। अगला प्रश्न है वो है हमारा सात नंबर, और सात नंबर प्रश्न हमारा कह रहा है कि हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? हेनसांग जो थे वो जिसके शासनकाल में भारत भ्रमण पे आए थे, तो किस जो है का शासनकाल चल रहा था? चंद्रगुप्त मौर्य का चल रहा था, या चंद्रगुप्त प्रथम का चल रहा था, या चंद्रगुप्त द्वितीय का चल रहा था, या सम्राट हर्ष का चल रहा था? हेनसांग एक चीनी यात्री थे और वो भारत आए थे, लेकिन किस शासक के समय में आए थे? और इन लोग का जिक्र कला में इसलिए है कि इन्होंने जो आया आए थे तो इन्होंने गुफाओं को भी देखा था, उसके बारे में जिक्र भी किया था, ठीक है। तो इसलिए जो है कला में इस प्रश्न का महत्व बन जाता है। तो हेनसांग जो है जिस शासनकाल में भारत आए थे मित्रों, वो थे सम्राट हर्ष। डी राइट आंसर होगा इस प्रश्न का, सम्राट हर्ष। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात की तरफ। सातवां प्रश्न हमारे स्क्रीन पे है और आपका, सॉरी सातवां प्रश्न कह रहे हैं, आठवां प्रश्न है मित्रों, सातवां हो गया, आठवां प्रश्न। आठ नंबर प्रश्न कह रहा है, शांति निकेतन के हिंदी भवन का फ्रेस्को किसने तैयार किया था? शांति निकेतन जो है उसमें हिंदी भवन है और वहाँ का फ्रेस्को तैयार करने वाले समकालीन कलाकार इनमें से कौन से हैं? ये हमारा आठवां प्रश्न कह रहा है। क्या विनोद बिहारी मुखर्जी हैं, नंदलाल बोस है, के जी सुब्रमण्यम या सतीश गुजराल? उस कलाकार का नाम बताना है आपको जिसने फ्रेस्को तैयार किया, यानी फ्रेस्को मतलब आपको समझ में आ रहा है भित्ति चित्र के बारे में बात हो रही है यहाँ पे। हिंदी भवन वो भी शांति निकेतन के। ये हमारा आठवां प्रश्न है और इस आठवें प्रश्न का जो सही जवाब हमारा होगा मित्रों वो आपका हो जाएगा ए, विनोद बिहारी मुखर्जी ने। किसने तैयार किया? विनोद बिहारी। कभी कभी यहाँ फ्रेस्को की जगह जो है भित्ति चित्र का इस्तेमाल कर देता है, तो यही देखने वाली कॉमन चीज़ें हैं, पकड़ने वाली। अब आएंगे हम नौ नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या नौ का जिक्र करेंगे अब हम, और नौ नंबर प्रश्न हमारा कह रहा है, फ्रेंच मूर्तिकार अगस्त रौंदा ने किस माध्यम में कार्य किया है? अगस्त रौंदा एक फ्रेंच मूर्तिकार थे और उन्होंने जिस माध्यम में काम किया उस माध्यम का नाम बताना है आपको कि क्या उन्होंने मूर्तियां क्ले माध्यम में बनाई। क्ले मीन्स जो है मिट्टी के गीले चीज जो होते हैं उसको क्ले कहते हैं, या वैक्स माध्यम में, या संगमरमर में, या प्लास्टिसाइन यानी प्लास्टिक जो होता है उसको कहते हैं, यानी प्लास्टिसाइन में, यानी प्लास्टिकों को गला के जो है बनाए जाने वाला सांचा इस तरह का, उस तरह के मूर्तिकार थे। तो अगस्त रौंदा किस तरह के मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं, कौन सा माध्यम उन्होंने चुना था अपनी मूर्ति की कला में, ये नौ नंबर प्रश्न का कहना है। और इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा मित्रों ए, क्ले माध्यम में, यानी क्ले जो गीली मिट्टी होती है ना, गीली मिट्टी मतलब एकदम गीली नहीं, गीली उतनी होती है जैसे कि आपने देखा होगा हमारे यहाँ यूपी में जो मिट्टी तैयार करके जो दुर्गा पूजा में वगैरह में मूर्ति बनाई जाती है, उस तरह की क्ले की बात कर रहे हैं, ठीक है।
वो लोग भी एक अपने आप में मूर्तिकार ही हैं, बनाते हैं तो। तो आइए अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या दस। दस नंबर प्रश्न जो है वो कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक लाल किले का हिस्सा नहीं है? लाल किले का हिस्सा नहीं है कौन सा स्मारक? दिल्ली का जो लाल किला है वहाँ पे कौन सा इसमें से स्मारक जो है उसका हिस्सा नहीं है, अंग नहीं है, अंग जिसको बोलते हैं हिंदी में। मोती मस्जिद नहीं है, दीवाने खास, रंगमहल या शेर मंडल। तो कौन सा हिस्सा लाल किले के स्मारक का हिस्से के रूप में नहीं जाना जाता है? ये दस नंबर प्रश्न का कहना है। तो किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हो, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम हो कला से संबंधित, बेहिचक आपको जो है अपने प्रश्न को करना है। हर सुविधा अवेलेबल है। फेसबुक पे जाइए, वहाँ पे सर्च मारिए AMU CLASSES ART, वहाँ पे आपको जो है मेरा चैनल फेसबुक आईडी ही मेरी उसी से है, वो लोगो भी मिलेगा, उसमें आपको रील्स मिलेंगे प्रश्नों के। और चले जाइए टेलीग्राम पे, वहाँ आपको छः बजे मिलते हैं डेली एक प्रश्न। और चले जाइए इसी यूट्यूब के शॉर्ट वीडियो पे, तो वहाँ भी इसके अलावा पाँच क्वेश्चन शॉर्ट वीडियो में भी मिलते हैं। तो इतनी जगहों पे आपको सुविधाएँ दी जा रही हैं, आपको सिर्फ लेना है लाभ, और लाभ लेके अपने आप को अपनी जगह पे जाके सेट करना है एज ए कला टीचर के रूप में। और दस नंबर प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा डी, शेर मंडल जो है वो लाल किले का हिस्सा नहीं है उस स्मारक का। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह की तरफ चलते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न हमारा जो है वो देखिए क्या कह रहा है। ग्यारहवें प्रश्न का कहना है मित्रों, आधुनिक शिल्प शिक्षा पुस्तक के लेखक हैं। पुस्तक का नाम है आधुनिक शिल्प शिक्षा, और इसके लेखक के रूप में हम किसे जानते हैं? अवनींद्रनाथ टैगोर को, डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी, विनोद बिहारी मुखर्जी या नंदलाल बोस। प्रश्न संख्या ग्यारह, प्रश्न का कहना है आधुनिक शिल्प शिक्षा ये एक बुक का नाम है और इसके राइटर कौन है, लेखक कौन है, ये पूछ रहा है हमारा ग्यारह नंबर प्रश्न। और ग्यारह नंबर प्रश्न का जो हमारा जवाब होगा वो हो जाएगा विनोद बिहारी मुखर्जी। विनोद बिहारी मुखर्जी की बुक का नाम है आधुनिक शिल्प शिक्षा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या बारह की तरफ। देखिएगा मित्रों, बारह नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या बारह हमारा कह रहा है विकास भट्टाचार्य की पेंटिंग कलाबत्ती का माध्यम है। यानी विकास भट्टाचार्य ने एक पेंटिंग बनाई जिसका नाम है कलाबत्ती। हमसे पूछ रहा है किस माध्यम में उन्होंने इस पेंटिंग को बनाई है।
जलरंग माध्यम में, टेम्परा माध्यम में, तेल माध्यम में या एक्रिलिक माध्यम में। ठीक है, तो ये हमारा आज का बारहवां प्रश्न है इस वीडियो का। और चलिए फटाफट कमेंट्स करिए, नए हैं तो जुड़िए, चैनल को बेल आइकन के साथ दबाइएगा तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। बने रहिए और वीडियो को पूरा देखा करिए, तभी जाके आपको समझ में आएगा कि आपके प्रश्नों का बैकग्राउंड कैसा है। तो इसलिए पूरा वीडियो देखा करिए, फुल वीडियो देखा करिए और रिलैक्स होके देखा करिए और रिलैक्स होके जवाब दिया करिए अपने प्रश्नों का। तो काला बत्ती जो पेंटिंग है विकास भट्टाचार्य की मित्रों, उसका माध्यम है ऑयल यानी तेल माध्यम में बना है वो। ठीक है, आगे बढ़े, आइए प्रश्न संख्या चौदह, सॉरी तेरह, तेरह नंबर प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है। बृहद कला कोश के लेखक हैं। ये भी एक पुस्तक है जिसका नाम है बृहद कला कोश और इसके राइटर कौन है, यह हमारा तेरह नंबर प्रश्न का पूछना है कि प्रभु जोशी का है, डॉक्टर रणजीत शाह, शाह होगा, ठीक है, शाह, ज्योतिष जोशी या विनोद भारद्वाज। बृहद कला कोश ये एक पुस्तक है और इसके राइटर का नाम आपको कमेंट्स के माध्यम से जवाब को देना है और आज के इस प्रश्न का उत्तर भी देना है और हमारा पूछा गया प्रश्न जो होगा उसका भी उत्तर आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में देना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा Vinod Bhardwaj, D right answer होगा। बृहद कला कोश के लेखक यानी राइटर के रूप में जाने जाते हैं। चौदह नंबर प्रश्न का जिक्र अब हम करने वाले हैं। प्रश्न संख्या चौदह देखिएगा क्या कह रहा है। कहना है चौदह नंबर प्रश्न का, पांच चेहरे किसका प्रसिद्ध ग्राफिक चित्र है? पांच चेहरे ये एक ग्राफिक चित्र है और जिसने इसको बनाया है उस प्रसिद्ध चित्रकार का नाम क्या है? जयंत गजेरा, बिशन, जय कृष्ण अग्रवाल या दत्तात्रेय आमटे। ठीक है, तो इनमें से वो कौन सा कलाकार है, चित्रकार है जिसने ग्राफिक चित्र पांच चेहरे एक प्रसिद्ध चित्र है और ग्राफिक चित्र है। ये भी बात है, एक बात और ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इसी तरह से इसमें बीच में से बनते हैं कि पांच चेहरे किस तरह का चित्र है, तो ग्राफिक चित्र है। ठीक है, तो इसके जो है कलाकार चित्रकार कौन है, तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी बिशन। कौन है? बिशन है। आगे बढ़ते हैं और अब हम पंद्रह नंबर प्रश्न का जिक्र करेंगे। प्रश्न संख्या पंद्रह देखिएगा हमारा क्या कहना चाहता है। पंद्रह नंबर प्रश्न का कहना है मित्रों, अंग्रेजी की कला पत्रिका मार्ग, यानी अंग्रेजी की कला पत्रिका है जिसका नाम है मार्ग, किसने शुरू किया था? डॉक्टर सुधाकर शर्मा ने, राय कृष्णदास, डॉक्टर मुल्कराज आनंद, डॉक्टर राधाकांत बनर्जी।
अंग्रेजी की कला पत्रिका यानी अंग्रेजी लैंग्वेज में है, कला पत्रिका है वो, जिसका नाम है मार्ग, और उसको शुरू करने वाले इनमें से कौन से इतिहासकार, कला समीक्षक कह लीजिए हैं इसमें से। ठीक है, पंद्रह नंबर प्रश्न का यही कहना है। इसी प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट्स बॉक्स में ड्रॉप करना है। बाकी प्रश्नों के साथ स्पीड अपने आप को बना के रखिए, बुकों के साथ सेल्फ स्टडी भी जारी रखिए, क्योंकि कई लोग पूछते हैं कि सर बुक जो है बता दीजिए, तो मैं यही कहूँगा कि रीता प्रताप की बुक तो ज़रूर रखिएगा आप लोग, क्योंकि रीता प्रताप की बुक बहुत अच्छी रही है और सही मायने में कहें तो अच्छी चीज़ों का नॉलेज है, और बाकी जो है बाहर की चीज़ों में भी थोड़ा बहुत चीज़ों को लेते रहिए। लेकिन जो नए बुक आ रहे हैं उसमें बहुत सारे जो है कभी-कभी फॉल्ट भी दिख जा रहे हैं, जिसकी वजह से आप कंफ्यूज भी हो जाते हैं कि सर इसमें ये दिया है, उसमें वो दिया है। रीता प्रताप की बुक बेस्ट है क्योंकि <coughs> बहुत सर्च करके उन्होंने लिखा है, वरना जिस प्रश्न का मैं जिक्र करने वाला हूँ, जो प्रश्न हमको एक मैडम ने भेजा था कि महाभारत श्रृंखला जो है किस पर बनाई गई है, सतह क्या है, ये जो टीजीटी इक्कीस का प्रश्न था, इस पर बहुत सारे चर्चा हुआ, जिसमें एक राइटर थे राकेश गोस्वामी करके रिसेंटली है, उनके बुक में लिखा हुआ है कि हस्त निर्मित कागज पे, जबकि टीजीटी के आयोग ने उसको कैनवास पे माना है। ठीक है, कैनवास पे। अब आप क्या कहना चाहेंगे? अब आप मान लीजिए हस्त निर्मित पढ़ लिए, हमने पढ़ा दिया कैनवास, तो आप कहेंगे कि सर उसमें तो ये दिया है। तो यही कहने वाली बात है कि पुराने कैनवास पे ही वो बना है और आयोग ने उसको माना है, तो जाहिर सी बात है कोई ऐसी बुक होगी जिसमें उसको क्लियरली दिखाया गया, या फिर वो चित्र होगा जहाँ वो कैनवास पे होगा तभी तो उसको माना गया है। तो ये मेरे कहने का मतलब है। तो चलिए इस बातों के साथ जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा डॉक्टर मुल्क राज आनंद। ठीक है, तो बुक पुराने राइटरों का जो है बहुत बेहतरीन होता है, खासकर रीता प्रताप की बुक है वो भी पढ़िए, एक दो और राइटर हैं उनकी भी पढ़ा करिए, लेकिन पुराने अच्छे बुक हैं और काफ़ी लाभदायक रहे हैं, बस उसको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा आपको। सोलह नंबर प्रश्न कह रहा है अब हमारा कांगड़ा पेंटिंग ऑन लव, ये भी एक पुस्तक है और इसके लेखक कौन है। आज कुछ ज़्यादा ही कुछ पुस्तकों का मैंने ले लिया है और ज़रूरी भी है। इस पुस्तक के लेखक का नाम बताना है आपको, कांगड़ा पेंटिंग ऑन लव नाम है पुस्तक का और लेखक कौन है? एम एस रांधवा हैं, के एस ए के कुमार स्वामी, डब्ल्यू जी आर्चर या ओ सी गांगुली। ठीक है, कांगड़ा पेंटिंग ऑन लव पुस्तक का नाम और राइटर का नाम आपको कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से देना है। तो ये है हमारा सोलह नंबर प्रश्न और सोलह नंबर प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा ए एम एस रांधवा। किसका है Kangra painting on love? M S Randhawa की लिखी हुई बुक है। आगे बढ़ेंगे, सोलह नंबर प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। प्रश्न संख्या सोलह पे आप पहुंच चुके हैं और उम्मीद करता हूं कि प्रश्नों की सीरीज, सॉरी सोलह कह रहे हैं, सत्रह नंबर, देखिए ध्यान हट जा रहा है, सोलह सत्रह नंबर, मॉडर्न इंडियन स्कल्पचर पुस्तक के लेखक कौन?
मॉडर्न इंडियन स्कल्पचर पुस्तक के लेखक, स्कल्पचर, ठीक है, स्कल्पचर पुस्तक के लेखक कौन है? मॉडर्न इंडियन स्कल्पचर पुस्तक के लेखक कौन है? जया अप्पा स्वामी है, प्रयाग शुक्ल, कैलाश वर्मा या दिनकर कौशिक। तो कौन है इस पुस्तक के लेखक? मुझे लगता है इस वीडियो में तीन चार क्वेश्चन मेरे ख्याल से लेखक पे ही पूछा गया है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि ये इकट्ठा रहेंगी तो अच्छा रहेगा और ये ज़रूरी भी है। तो इसलिए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स खुल के करिए, दिल खोल के करिए, दिल खोल के अपने प्रश्नों को पूछिए, कहिए। अच्छा सही गलत जो भी मेरे अंदर से अगर आपको लगता है कि सर आप यहाँ गलत हैं, सर आप यहाँ ये हैं वो हैं, तो आप बेहिचक खुल के कहिए, मैं एक्सेप्ट करूँगा आपको। अब मैं वो टीचर नहीं हूँ जिससे कि मैं अपने आप को ज़बरदस्ती कहूँगा कि नहीं तुम लोग गलत हो मैं सही हूँ। मैं उस चीज़ को देखूँगा भी, आपको उस पर डिफाइन भी करूँगा कि मैंने यहाँ ये देखा था, आपने जहाँ देखा था मुझे भेजिए, फिर हम दोनों के डिस्कशन के बाद ये होगा कि हाँ ये सही है, लेकिन मैं उसको मानूँगा। तो इसलिए आपको कहना पड़ेगा, आप कहिएगा, बीच में अंदर दबा के मत रखिएगा, खुल के कहिएगा मित्रों, ये उम्मीद करता हूँ। और इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा जया अप्पा स्वामी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 18 की बात करेंगे तो 18 नंबर प्रश्न देखिएगा। अब थोड़ा सा गुफाओं से एक दो प्रश्न ले लिया गया है। एलोरा में गुफाओं की संख्या कितनी है? कमेंट्स बॉक्स में फट से कमेंट्स करिए। ये सब प्रश्न तो आपको मुंह जबानी याद होगा। एलोरा में गुफाओं की संख्या, गुफाओं की संख्या एलोरा में कितनी है? 30, 32, 28 या कोई भी नहीं। ठीक है, फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स। एलोरा में गुफाओं की संख्या कितनी है? और जो भी आपका सवाल है, आपका सवाल हमारा जवाब, लेकिन आराम से रिलैक्स होके पूछिएगा। कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो तो मुझसे कहिएगा, मैं उसको क्लियर करूंगा। मुझसे कोई गलती हुई तो उसको कहिएगा, उसको मैं एक्सेप्ट करूंगा, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, पूरा पढ़ते रहिए एंजॉय करके मित्रों। तो 18 नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब जो हमारा होगा वो हो जाएगा कोई भी नहीं। इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। एलोरा की गुफाओं की संख्या है 34, लेकिन इसमें ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए सही आंसर होगा कोई भी नहीं। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 19 को देखते हैं। 19 नंबर प्रश्न आपके सामने है और 19 नंबर प्रश्न हमारा कह रहा है, एलोरा में किन किन धर्मों की गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं? किन किन धर्मों की गुफाएं और शैलकृत जो मंदिरें हैं वो एलोरा में मौजूद हैं? हिंदू धर्म के, जैन धर्म के, बौद्ध धर्म के या तीनों धर्मों के? 19 नंबर प्रश्न का यही कहना है कि जो हमारी गुफा है एलोरा, उसमें मूर्तियाँ भी मिली हैं और चित्र भी, ठीक है, दोनों चीज़ें मिली हैं। तो उसमें किन किन धर्मों के जो है गुफाएँ, धर्मों की गुफाएँ और शैलकृत मंदिर भी मिले हैं। ये हमारा उन्नीस नंबर प्रश्न का कहना है और इसका सही जवाब होगा तीनों धर्मों के, यानी हिंदू धर्म, जैन धर्म और धर्म बौद्ध धर्म, ये तीनों धर्म हैं जो हमारे एलोरा की गुफाओं में शामिल हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न हम आपसे पूछने वाले हैं, इसके बाद आपका सवाल पूछा जाएगा, लेकिन सबसे पहले बीस नंबर प्रश्न का आप उत्तर दीजिए। कह रहा है एलोरा में राष्ट्रकूट के द्वारा किस मंदिर का निर्माण करवाया गया? राष्ट्रकूटों के द्वारा एलोरा में निर्माण करवाया गया एक मंदिर का, उस मंदिर का नाम क्या दशावतार का मंदिर है, उस मंदिर का नाम क्या कैलाश मंदिर है या रामेश्वर मंदिर है, या इनमें से कोई भी ऐसी मंदिर नहीं है जो राष्ट्रकूटों के द्वारा निर्माण करवाया गया। ठीक है, अच्छा प्रश्न है, कोशिश करते हैं कि हमेशा अच्छा देते रहें, आपके रिस्पांस के अनुसार हर तरह से कुछ ना कुछ नया करते हैं और आपके कमेंट्स को भी देखते रहते हैं। लेकिन इस समय बिजी हैं क्योंकि बोर्ड का पेपर है चौबीस से और ड्यूटी करना है हम लोग को, तो इसलिए आपके लिए समय निकाल के वीडियो बना रहे हैं, कमेंट्स पे ध्यान कम दे पा रहे हैं, तो इसके लिए मित्रों माफ़ी चाहेंगे, लेकिन घबराइएगा मत, जो है आपको हमेशा वॉच करते रहते हैं, जहाँ भी आपका सवाल कोई नेगेटिव हमारे आ रहा है तो मैं उस पर ज़रूर रिस्पांस दूंगा आगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा कैलाश मंदिर। क्या होगा? कैलाश मंदिर। अब आगे बढ़ते हैं, आपका सवाल आपके स्क्रीन पे होगा, सामने है, और मुझे लगता है इसका सवाल का जवाब ज़्यादा से ज़्यादा आने वाला है क्योंकि बहुत आसान सवाल आज का पूछा गया है। सवाल है, दर्शनीय मूर्तिकला महिषासुर मर्दिनी किस गुफा में है? महिषासुर मर्दिनी ये एक मूर्ति है और किस गुफा में है, यही आज का सवाल है आपका, आज का सवाल। ठीक है, आज का आपका सवाल यही है और इसी को कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा आपको कमेंट्स करके बताना है कि दर्शनीय मूर्ति कला महिषासुर मर्दिनी किस गुफा में है, एलिफेंटा, अजंता, बादामी या एलोरा गुफा में। तो बताइएगा मित्रों अपने प्रश्नों का उत्तर और बताइएगा आज के वीडियो का रिस्पांस कैसा है आपका और कैसा लगा आपको आज का हमारा ये वीडियो और उसमें बताए गए प्रश्न। और फेसबुक पे जाइए, AMU CLASSES ART से जुड़िए, वहाँ रील मिलेगा, इसी वीडियो में शॉर्ट वीडियो भी मिलेगा, टेलीग्राम पे प्रश्न मिलेगा। इतने सारे जगहों पे आपको मैं टाइम दे रहा हूँ, तो इतना टाइम अगर मैं देता हूँ तो आपको थोड़ा सा टाइम दे के बस वीडियो को पूरा देखना है और उस पर प्यारा सा कमेंट, लाइक और शेयर करना है। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात करते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज। तब तक के लिए दीजिए संडे की आज के लिए इजाज़त। Good night.